Hello friend, मैं अनूप आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल Programmer Platform पर। फ्रेंड आप कैसे आए? आई होप बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड आज का हम लोग सेशन लाए हैं जो कि इलेवन ट्वेल्व का प्रैक्टिस सेट है। अब इसी तरह प्रैक्टिस सेट वन टू थ्री फोर ऐसे ही चलेगा आपका एग्जाम तक। जो MCQ क्वेश्चन आने वाला है या previous year question computer science में जो CMS में आता है वो क्वेश्चन आज से मैं स्टार्टिंग कर रहा हूँ। तो आई होप आपको बहुत अच्छा लगेगा और अंत तक बने रहें और इस चैनल को ज़रूर आप लोग सब्सक्राइब करें अगर आपको कुछ बेनिफिट मिलता है तो, और फ्रेंड लोग को ज़रूर शेयर करें। चलिए फ्रेंड आज का हम लोग सेशन स्टार्ट करते हैं। पहला question, check MCQ practice set one. Okay, header files have the file extension. जो हेडर फाइल होता है उसमें फाइल एक्सटेंशन कौन सा होता है? Option A dot H, option B dot H E, option C dot H E A, option D dot H E A D. क्या होगा इसका फाइनल आंसर? होगा ऑप्शन ए। जो ऑप्शन ए बता रहा है वो सही है। जैसे हम लोग देखिए, हम लोग ऐसे लिखते हैं इंक्लूड, हम लोग ऐसे लिखते हैं include IO stream dot H. Okay, तो यही पूछा जा रहा है कि ये डॉट एच होगा कि क्या होगा। तो हेडर फाइल में आई होप आपको समझ में आ गया होगा ऑप्शन ए। और ये जो पीडीएफ है ना आपको टेलीग्राम में पोस्ट कर दिया जाएगा, अपलोड कर दिया जाएगा। आप टेलीग्राम चैनल में जरूर जुड़े, जो Programmer Platform नाम से टेलीग्राम चैनल है, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ये लिंक डाला हुआ है। चलो हम आगे बढ़ते हैं। Second question, the row a row in a relation. हम लोग रिलेशन में रो को क्या कहते हैं? डेटा कहते हैं, टपल कहते हैं, डोमेन कहते हैं, नन ऑफ these. मैंने बहुत बार डेटा का डिफिनेशन बताया है, raw fact and figure. Okay, raw fact and figure is called data. Okay, तो आपका इसका फाइनल आंसर क्या होगा? और रो इन अ रिलेशन मतलब जो रिलेशन होता है उसमें हम लोग रो को क्या कहते हैं? उसमें हम लोग रो को टप्पल कहते हैं। जिनको नहीं आ रहा वो जरूर ये सब क्वेश्चन पढ़ ले, क्योंकि ये 2016 का सेट में आपका क्वेश्चन आया हुआ है, जो मैं प्रैक्टिस करा रहा हूँ 2016-17 के बीच का सेट में आया हुआ है। फिर मैं अपने से मॉडल पेपर भी स्टार्ट करूंगा। ओके, पहले Previous year question हम लोग देख लेते हैं क्या क्या क्वेश्चन आया हुआ है। ओके, तो जो ऑप्शन बी बता रहा है वो सही है, बाकी लोग रॉन्ग है, उसको सुधार लीजिएगा। Next question, a token is, token क्या है? कीवर्ड्स है, आइडेंटिफायर्स है, स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ प्रोग्राम है या नन ऑफ these है? भैया टोकन का डिफिनेशन ही होता है, a token is a smallest unit of our program. तो ऑप्शन सी जो बोल रहा है वो सही है। कीवर्ड और आइडेंटिफायर क्या है? ये टोकन के टाइप है। क्या है? ये टोकन के टाइप है। अगर आपको यहाँ पे पूछा जाता कि टोकन का टाइप इनमें से कौन है तो आप कीवर्ड आइडेंटिफायर को टिक कर सकते थे। क्लियर है? Next question, Fourth number, symbol of destructor, destructor का सिंबल क्या है? Exclamation mark, tilde, question mark, both A and B. इसमें बहुत सारा लोग कंफ्यूज होगा बाबू, इसको आप याद कर लेना। फोर का आंसर होगा ऑप्शन बी, इसी को साइन कहते हैं टिल्डे का। तो आपसे पूछा जाता है कंस्ट्रक्टर किसका यूज करता है, तो टिल्डे का यूज करता है, सॉरी डिस्ट्रक्टर किसका यूज करता है, टिल्डे का। और डिस्ट्रक्टर क्या करता है, डिस्ट्रक्टर कंस्ट्रक्टर को डिलीट करता है, क्या करता है, रिमूव करता है। ओके, तो जो भी आंसर ऑप्शन बी बता रहे थे वो सही होंगे, बाकी लोग रॉन्ग होंगे। आप यहाँ पे अपना देख सकते हो कि मेरा 15 नंबर में कितना नंबर मेरा आ पा रहा है, ठीक है। उसके बाद आपको खुद रियलाइज हो जाएगा हम कितना सही कर रहे हैं कितना गलत कर रहे हैं। आप लोग जरूर कॉमेंट बॉक्स में मुझे बताना कि मेरा 15 में कितना आपका सही हो रहा है। Okay, next five question, base class, इसमें से बेस क्लास कौन है? Normal class, derived class, child class, all of these. भैया बेस क्लास ये कौन सा टॉपिक में आता है? ये आपका सी प्लस प्लस का इनहेरिटेंस का टॉपिक में आता है। किसमें आता है? सी प्लस प्लस का इनहेरिटेंस टॉपिक में। ओके, तो इसमें फाइनली आंसर होगा option A, normal class, that is called normal class. Okay, base class is called normal class. Okay, चलो आगे बढ़ते हैं। A link list is a collection of data element called link list. ये किसका टॉपिक है? ये डाटा स्ट्रक्चर का टॉपिक है। देखो मैं अभी बता दे रहा हूँ आपका किस टॉपिक से कितना क्वेश्चन आ रहा है, आपको खुद रियलाइज हो जाएगा, ठीक है। A link list is a collection of data element is called क्या होगा? Array, pointer, nodes, all of this. इसका आंसर जो नोट्स बोल रहे हैं ना वो सही है, बाकी लोग रॉन्ग है, ठीक है। ओके, चलो next question, the element are inserted in a queue from the end called. The element are inserted queue. देखो ये भी आपका डाटा स्ट्रक्चर टॉपिक है, क्यू और स्टैक से क्वेश्चन पूछा जाता है, क्यू और स्टैक से, ठीक है। तो इसमें पूछ रहा है जो क्यू का एंड पॉइंट है उसको क्या कहते हैं? टॉप, मिडिल, फ्रंट, रेयर। तो देखो भैया ये जो क्यू होता है ना उसमें फ्रंट और रेयर काम होता है, स्टैक जो होता है ना उसमें टॉप और मिडिल काम होता है, इसमें स्टैक काम होता है, इसमें क्यू काम होता है, ठीक है। और क्यू के एंड को बोलते हैं रेयर, ओके, और क्यू के फ्रंट को बोलेंगे फ्रंट, और स्टैक के ऊपर को बोलेंगे टॉप, ठीक है, मिडिल नहीं, ये बॉटम होगा, ठीक है, स्टैक में बॉटम काम होगा। ओके, तो इसका आंसर जो ऑप्शन डी बोल रहा है वो सही है, बाकी लोग रॉन्ग है। चलो एट नंबर में आइए, एट्रीब्यूट इन रिलेशन, ये आपका एसक्यूएल का टॉपिक है। Attribute in relation, attribute मतलब एट्रीब्यूट रिलेशन में किसको कहते हैं? रिकॉर्ड को, कॉलम को, टप्पल को, नन ऑफ दिस. अभी आपने देखा टप्पल को हमने क्या कहा था? रो इन रिलेशन। टप्पल को आपने क्या कहा था? रो इन अ रिलेशन, ठीक है, हमने ये कहा था। ओके, तो रिकॉर्ड और कॉलम क्या होगा? रिकॉर्ड होगा या कॉलम होगा? इसका फाइनल आंसर होगा कॉलम। कॉलम को हम लोग बोलेंगे एट्रीब्यूट इन अ रिलेशन, ठीक है। ओके, अगर डिग्री पूछता तो क्या होता? डिग्री पूछता तो रो इन अ रिलेशन, ठीक है। ओके, क्या होगा बताइए? डिग्री पूछेगा तो क्या होगा? आप हमको कमेंट बॉक्स में बताना डिग्री का क्या होता है। ओके, चलो Number of attribute इनका डिग्री होता है। चलो करना, आप लोग बताना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में identify law state that x plus x dash equal to one, zero plus x equal to x, x plus x equal to x, x dot x equal to x. इसमें पूछा इसमें आइडेंटिफाई लॉ कौन सा है, आइडेंटिफाई लॉ ऑप्शन ए है। इसमें तो कुछ बताना नहीं है, लॉ आपका बुलियन एक्सप्रेशन में लॉ बहुत सारा, उसको आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। चलो उसका देखिए network device is A N, इसमें से नेटवर्क डिवाइस कौन है, Ethernet card, hub, router, all of these. Ethernet card भी नेटवर्क के लिए यूज होता है, हब भी नेटवर्क के लिए यूज होता है, रूटर भी नेटवर्क के लिए यूज होता है। इसका फाइनल आंसर होगा option D, all of these. चलो, a small file that a web server can store on your machine is, बोल रहा है एक स्मॉल फाइल जो आपका मशीन में आ जाता है वेब सर्वर से स्टोर होके, उसको क्या कहते हैं, हैकर कहते हैं, क्रैकर कहते हैं, फायरवॉल फायरवॉल कहते हैं, कुकीज कहते हैं। उसको हम लोग क्रैकर कहेंगे। क्या कहेंगे उसको हम लोग, क्रैकर कहेंगे, ठीक है। ये याद कर लेना, ये भी 2016 में आया हुआ है। चलो, the solution of x plus x y is equal to, x plus x y equal to क्या होगा, इसमें आंसर दे देगा पहले, इसका आंसर ए होगा एक्स। चलो हम इसको बताते हैं, प्रूफ करिए ऐसे होगा, ठीक है। देखो x प्लस एक्स वाई है ना, इसको प्रूफ करना है कि x कैसे हुआ। देखो ये आपको बुलियन एक्सप्रेशन लॉ है कि यहाँ वन मान लीजिए और x और y कीजिए। अभी आइडेंटिफाई लॉ में आपने देखा था कि हमने y plus y dash equal to one बता सकते हैं। जब x plus x dash equal to one होता है तो y dash plus y y equal to one होगा। अब इसको एक्स वाई कर लिया, ठीक है। फिर देखो ये x y plus x y dash plus x y, Boolean expression नियम है कि जब दो एक्स वाई मिलेगा तो ये एक्स वाई बन जाएगा, ठीक है, और ये एक्स वाई डैश हो गया, ओके। जब इसको आप कॉमन लीजिएगा तो क्या हुआ, वाई प्लस वाई डैश, और अभी आपने वाई प्लस वाई डैश का वैल्यू क्या था, वन था ना, तो इसका फाइनल आंसर क्या होगा, एक्स। देखो प्रूव हो गया, ठीक है। तो ये आपको प्रूव भी मैं करके दिखा दिया। चलो आगे बढ़ते हैं। Thirty number, the condition on while loop is checked on. देखो आपका लूपिंग तीन लूपिंग होता है, एक होता है फॉर लूप, एक होता है वाइल लूप और एक होता है डू वाइल लूप, ठीक है। आपको यहाँ पे सी प्लस में, ओके। तो इसमें पूछा वाइल लूप में कंडीशन कहाँ लगता है, वाइल लूप में कंडीशन टॉप में लगता है। याद करो हम लोग ऐसे करते थे, आई इक्वल टू वन, यहाँ आप लोग कंडीशन देते हैं वाइल आई आपका टेन तक चलेगा, ओके। और फिर आपने ये लिखता था, तो देखो कंडीशन सबसे ऊपर में हुआ ना, ठीक है। फॉर लूप में क्या होता है, कंडीशन, इंस्टॉलेशन और ये तीनों एक साथ होता था, तो इसका आंसर ऑप्शन सी होगा। आई होप बहुत सब अच्छा समझ में आ रहा होगा। जरूर आप लोग शेयर करें और सब्सक्राइब करें इस चैनल को और अंत तक बने रहें। और इसके बाद हमने और सेट टू सेट थ्री ऐसे करके हम लोग टू हंड्रेड का क्वेश्चन क्विज हम लोग इसमें क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, जिससे आपका एमसीक्यू जो भी थर्टी फाइव नंबर का एमसीक्यू आ रहा है वो आपका अच्छे से हो जाए इलेवन ट्वेल्व के लिए, ठीक है, Jac board के लिए। बाइनरी सर्च यूजेज, इसमें बाइनरी सर्च यूजेज क्या करेगा, ये आपका एल्गोरिथम से दे दिया है, ठीक है। तो इसका फाइनल आंसर ले लो option A, divide and conquer method, ठीक है। एंड आज का लास्ट क्वेश्चन आपका रहेगा fifteen number, डिस्ट्रक्टर इज अ, अभी मैंने डिस्ट्रक्टर बताया जिसमें टिल्डे सिंबल लेता था, ठीक है, ओके। तो डिस्ट्रक्टर क्या है, मेंबर फंक्शन है, ओवरलोड है, ओवरलोडेड है, कंस्ट्रक्टर है, नन ऑफ दीज है। इसका फाइनल आंसर होगा ऑप्शन ए, ठीक है, मेंबर फंक्शन डिस्ट्रक्टर। तो फ्रेंड आई होप बहुत अच्छा लगा होगा सेशन, तो जरूर इस चैनल से जुड़े रहे, सब्सक्राइब कीजिए जो भी इस चैनल में नए हैं, और अपने फ्रेंड सर्कल में आप लोग शेयर करिए जिनको भी CMS का एग्जाम है उनका अच्छा हो जाएगा। ओके, तो चलिए हम लोग फिर मिलते हैं सेट 2 में, तब तक के लिए थैंक यू। आप लोग को अगर कुछ भी एडवाइस देना हो या कुछ भी आप लोग को पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। चलिए थैंक यू।